नमस्कार दोस्तों, Boldsky में आपका स्वागत है। सुबह होते ही हम सभी की निगाहें चाय या कॉफ़ी ढूंढने लगती हैं। भले ही सुबह के समय खाली पेट चाय पीने की दिक्कत हो, यह आदत हमारी बॉडी को कई तरह से नुकसान पहुंचा सकती है। लेकिन अगर हम सभी अपनी इस हैबिट में चाय को पानी से रिप्लेस कर दें तो कुछ ही दिन में इसके फायदे आपकी शक्ल पर दिखने लगेंगे। लेकिन सवाल यह आता है कि सुबह के समय उठते ही कौन सा पानी पीना ज़्यादा फायदेमंद होगा, गर्म या ठंडा? तो चलिए जान लेते हैं। तो आपको बता दें कि सुबह के समय गुनगुना पानी पीने के कई फायदे होते हैं जो आज हम आपको बताएंगे। गुनगुने पानी का रोजाना सेवन करने से हमारा पाचन तंत्र दुरुस्त रहता है। गुनगुने पानी के आप एक की जगह 2 गिलास भी पी लेंगे तो ये आपको नुकसान नहीं करेगा, बल्कि ये आपके पेट को एकदम साफ कर देगा। इससे आपकी कब्ज की समस्या भी दूर हो जाएगी। इसके अलावा आजकल की लाइफस्टाइल में ज़्यादातर लोग बढ़ते वजन से परेशान हैं। इसे मेंटेन करने या कम करने के लिए लोग दवाओं और जिम के चक्कर में पड़ जाते हैं। लेकिन ज़्यादा वजन के लोग गुनगुना पानी पीना शुरू कर देंगे तो उनका वेट कम होने लगेगा। गर्म पानी से पाचन ठीक होता है, जो अनचाहे फैट को दूर रखता है। वहीं अगर आप गुनगुने पानी में नींबू और शहद मिला लेंगे तो ये कहीं ज़्यादा असर करेगा। इसके अलावा ब्लड सर्कुलेशन अगर आपकी बॉडी में सही नहीं है तो आपको जल्द ही बीमारी अपना शिकार बना लेंगी। हालांकि इस समस्या को भी गुनगुने पानी से दूर रखा जा सकता है। गर्म पानी पीने से हमारे शरीर के विषाक्त पदार्थ बाहर निकल जाते हैं, जिससे खून की रफ्तार सही बनी रहती है। इसके अलावा सेहतमंद शरीर के साथ सौंदर्य कौन नहीं चाहेगा। दमकता चेहरा आपके हेल्दी होने का सबूत माना जाता है। गुनगुने पानी को अपने रूटीन में शामिल करने से आपके चेहरे की चमक भी बढ़ती है। चेहरे पर होने वाली ज़्यादातर समस्याएं पेट में दिक्कतों के चलते होती हैं। गुनगुना पानी पेट के रोगों से निजात दिलाता है। इसके अलावा गुनगुने पानी के कई फायदे होते हैं। डेली गर्म पानी पीने से कफ नहीं जमता। गुनगुना पानी गला ठीक रखता है। इसके साथ ही ये बदलते मौसम से शरीर को बचाने में भी मदद करता है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें।